So good morning guys, welcome back. आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपना visa medical बुक कर सकते हो। जो भी नए बच्चे अभी कनाडा जाने का प्लान कर रहे हैं तो उनको कहाँ कहाँ visa medical करवाना है। तो आपको मेडिकल और बायोमेट्रिक्स दो चीज़ करानी होती है। तो बायोमेट्रिक्स का एक अलग वीडियो बनेगा। इस वीडियो में बताऊंगा कि आप मेडिकल कैसे बुक कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे आप मेरे से डीएम करके पूछ रहे थे कि आपने जहाँ से कराया हम भी वहीं से करा लेते हैं। तो गाइज़ ऐसा करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अगर आपके सिटी में सेंटर है तो आप वहीं से कराओ, मेरा रिकमेंडेशन तो यही रहेगा। ज़रूरी नहीं है कि आप दूर जाके कहीं दूसरे सिटी में कराओ। तो कौन से कौन से सेंटर्स ऑथराइज सेंटर्स हैं visa medical कराने के, आप किसी भी सेंटर में जाके किसी भी हॉस्पिटल में जाके अपना visa medical नहीं करा सकते। तो मैं आपको सारे सेंटर्स इस वीडियो में बताऊंगा कि आप कैसे सर्च कर सकते हो, उनमें कैसे बुकिंग कर सकते हो, मेरे केस में मैंने कैसे बुकिंग करी थी, सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो चालू होने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, बहुत अच्छे रेट से ग्रो कर रहे हैं, और COMMENT भी करो इस वीडियो से रिलेटेड जो भी डाउट हो COMMENT सेक्शन में करना। और कोई रिलेटेड डाउट है आपका कनाडा से स्टडी रिलेटेड तो आप मुझे Instagram पे कभी भी डीएम कर सकते हो। तो अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधा वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है कि मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी है, उस लिंक पे जैसे ही आप क्लिक करोगे आप ऑफिशियल canada डॉट सी ए की वेबसाइट पे पहुंचोगे। उस वेबसाइट पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। अब कैसे कैसे आपको सर्च करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको नीचे स्क्रॉल करना है, फाइंड अ पैनल फिजिशियन पे आपको क्लिक करना है। तो आपसे आपकी कंट्री पूछेगा, तो आप उसमें जल्दी से आप इंडिया सिलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको ए टू जेड अल्फ़ाबेटिकली सारे जितने भी test centres all over India हैं ऑथराइज्ड visa medical कंडक्ट करवाने के लिए, आपको सबके नाम मिल जाएंगे। एक हॉस्पिटल के भी दो तीन नाम मिल सकते हैं, तो उसमें टेंशन मत लेना, वो अलग-अलग डॉक्टर्स हैं, इस वजह से आपको एक ही हॉस्पिटल के दो तीन नाम मिलेंगे। मेरे केस में मैंने अहमदाबाद से कराया था क्योंकि इंदौर में टेस्ट सेंटर नहीं था, और अहमदाबाद में भी दो थे, एक था केडी हॉस्पिटल और एक था अपोलो। तो यहाँ पे कॉल करके आपको बुक करना होता है। तो अब मैंने क्या किया था कि अपोलो हॉस्पिटल क्योंकि कॉल नहीं उठा रहा था, वैसे आप ऑनलाइन भी बुक कर सकते हो अपॉइंटमेंट, पर मैं बोलूँगा कि आप ओवर द कॉल बुक करो, क्योंकि उस केस में आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी रहती है। आप आराम से कॉल करके आपसे वो दो तीन डिटेल पूछेंगे, पासपोर्ट नंबर पूछ सकते हैं आपसे, और थोड़ी बहुत डिटेल्स पूछेंगे आपके बारे में, और आपके अपॉइंटमेंट वो बुक कर देंगे। तो अब अपोलो हॉस्पिटल ने मेरा कॉल नहीं उठाया था, तो उसके बाद मैंने केडी हॉस्पिटल, क्योंकि केडी हॉस्पिटल में बहुत फ्रीक्वेंटली होते हैं तो इसलिए वो थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगा मुझे। अपोलो हॉस्पिटल में थोड़ा कम फ्रीक्वेंटली होते हैं, और डेट्स भी आप लोग जान लेना गाइस, उनसे पहले पूछ लेना कि इस महीने में कितनी कितनी डेट्स हैं, तो सारी डेट्स उस महीने में जो भी आप पूछ लेना। मेरे केस में दो तीन चार के बाद सीधा ट्वेंटी थर्ड अवेलेबल थी, तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। तो आप क्या करो कि आप दो तीन चार अगर डेट मिल रही है तो आप थर्ड वाली डेट पे उनको बोलो कि आप बुक कर दो, और आप फोर्थ और सेकंड की भी बुक कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि आप बुक नहीं कर सकते। तो यहाँ पे क्योंकि आपको मेडिकल के जो चार्जेस होते हैं वो आपको वहाँ पे जाके ही भरने होते हैं, तो उस केस में आप कितनी भी अपॉइंटमेंट्स बुक कर सकते हो। मैंने तो यही किया था, मेरी जो डेट थी उसके आगे वाली डेट का भी मैंने एक अपॉइंटमेंट बुक कर दिया था, जस्ट इन केस कि अगर कुछ हो जाए, कुछ दिक्कत हो आज के उसमें, तो मैं कल बुक कर सकूँ, ऐसा नहीं कि मुझे फिर अगले महीने का डेट लेना पड़े। तो अब आप कब बुक कर सकते हो मैं ये भी बता देता हूँ। आप बहुत पहले से अपनी मेडिकल की डेट मत बुक करना, मैं रिकमेंड करूँगा सिर्फ 10 से 12 दिन पहले आपको जब बुक करना हो तो करना। ऐसा रखना कि आपका मेडिकल पहले हो, क्योंकि मेडिकल के बाद ही आपका वीज़ा फाइल होता है और उसके बाद ही आपका बायोमेट्रिक्स होता है। तो आपके मेडिकल और बायोमेट्रिक्स को एकदम पास पास मत रखना, क्योंकि इन केस अगर आप अपना वीज़ा जो फाइल करो उसमें थोड़े बहुत डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ जाए आपको, तो आप उस केस में भागा दौड़ी ना करो। तो कम से कम 10 से 15 दिन का गैप रखना अपना मेडिकल और बायोमेट्रिक्स के बीच में, ताकि आपका सब कुछ स्मूथली हो जाए। अब आपने जब मेडिकल की अब डेट बुक कर ली, तो डेट बुक करने के बाद आपको एक शायद कंफर्मेशन आएगा, मुझे तो आया था मेरे फ़ोन पे, तो अपना सेल फ़ोन या अपने ईमेल एड्रेस दे सकते हो, तो आपको एक कंफर्मेशन आ जाएगा। तो उस मैसेज को अपने पास रख लेना, उसमें आपको टाइमिंग्स भी बताएगा, तो आप अपना स्लॉट भी बुक कर सकते हो टाइम अकॉर्डिंग। सुबह मैं रिकमेंड करूँगा कि आप सबसे पहले सुबह सुबह का रख लो, क्योंकि आप जल्दी फ्री हो जाओगे। अगर आप शाम का रखोगे, क्योंकि कम से कम 4 से 5 घंटे तो इसमें लगते ही लगते हैं, तो आप ऐसा करना कि आप सुबह सुबह का बुक करो तो आप कम से कम आफ्टरनून तक तो फ्री हो जाओगे। और एक और बोनस टिप गाइस जो बहुत लोग नहीं बताते हैं, वो ये है कि मोस्टली जितने भी, जैसे मैं केडी हॉस्पिटल में था, वहाँ पे कनाडा पैकेज उन्होंने अलग से बनाया हुआ था, तो आपको ऐसा कुछ नहीं है कि आपको खाली पेट ही जाना होता है। आप जैसे ही वहाँ जाओगे, आपके ब्लड वर्क के बाद आपको ब्रेकफास्ट भी मिलेगा, और उसके बाद अगर आप ज़्यादा देर वेट करोगे तो आपको लंच का भी पूरा ऑप्शन वहाँ पे मिलता है, आपको कोई एक्स्ट्रा पैसे पे नहीं करने होते हैं। इसलिए जैसे मेरा केडी हॉस्पिटल में था कनाडा पैकेज, तो वहाँ पे आपको लंच भी प्रोवाइडेड था, ब्रेकफास्ट भी प्रोवाइडेड था, खाली पेट जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप पूरे दिन भूखे नहीं रह सकते, वो भी लोग समझते हैं, सब समझते हैं। तो make sure to like this video अगर आपको पसंद आया हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। कोई इस वीडियो से रिलेटेड डाउट है तो नीचे COMMENT कर लेना, मैं सबके रिप्लाई दूंगा। अगर कोई और डाउट है आपका तो आप मुझे Instagram पे कभी भी डीएम कर सकते हो, मैं डिटेल में रिप्लाई देता हूँ। तो अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and bye bye.